में अज़रे आपने एक हमारी बेहन दी कॉलर आई थी जो के वाकी चाहिए थी कि कुछ प्रैक्टिकली जो है इस पर कोई ऐसा एक्षिन लिया जाए कि जिसकी वज़ा से जो है मैं फिर वही वाली बात करूँगा कि प्रैक्टिकली सिवाए यह मतलब कौम हम दंगक फिज़ात नहीं करने वाले लोग हैं हम इस्टैप लेंगे और्बानी पेश करेंगे रिजल्ट खुदा देगा मैं इसके पथोड़ी से और गुफ्तु को करूँगा मैं एक कॉलर हमारे करिकार्धे के वाक़िया होते हैं वो श्या इमांबार गाउ기도 पार शियां इत्वा इंड़ कामस कम् servis श्या इथी को हम इसकяти कि इत्वाक है कि तमाम धुफ्ता गर्द्म कषिट घर्टग जो एक少 थार्टत गाते हैं वो सारे के सारे रायविंड़ में हैं क्या है इत्तवा होता है और हम यह देखते हैं कि पाकिस्तान की मौझूदा जो हकूमत है इसाफ लख़े में कहना चाहिए वो अपने दिन में उनके लिए नर्म गोशा रखते हैं और शीयों के लिए नहीं बिल्कुल लाक्सी शीया दुश्मी जो 35 इज्री से जारी थी आज तक है अकीकत अब होती है मकाम शबीरी बदलते रहते हैं अदाज कूफियों शामी पहले जहर दिया जाता था अब देश्ल गर्दी और अगवाकारी है मामला वही है बस सतीरा कार राय अजल सिता इमरोज चराग मुस्तफवी से शरार भूला भी ये चराग मुस्तफवी को बजाने से जो 35 इ होंगी इसलिए कि अल्ला का हुकम है अल्ला का क्यामत तक इसलाम को कोई मटा तो नहीं सकता लेकर उसकी इस शखल में जो देशित गर्दी होती हैं ये बड़ा अदालते मजबूर हैं अदालते शायद वो कर लेकर पॉलीस करेस को कमजोर कर देती है अगर को होता है तो उसक है तो मुझे स्कूल में जाते हैं पता है तुम कहा रहते हो तो जज़ भी मिजबूर है एक सलसला है जल्म का वही सलसला जो चला था जो गरीव शाम ने चलाया था जैर खुरानी से वो आज तक जारी है अल्ला ताला शीय की इह वास रहे हैं हम पाकस्तान के लिए बड़े म हैं लेकिन वहां जो हालात किये पैदा किये जा रहे हैं ये कोई अच्छी बात नहीं है हकूमत को इसका इस तरह तवज्ज़ देना चाहिए थी जो वो जान बुझ कर रही या मुझबूरियों के तैद कर नहीं पा रही और ये अंदाज बहुत गलत है जजा कला हूँ उन्हें एक खोटे सिकों वाली बात तो अपली नहीं कही थी, लेकर वो बहुत इस तरफ से परेशान थे, तो उन्हें बताया गया कि डाक्टर साथ ये अलफाज हज़त करते हैं, और हाँ आप समझ सकते हैं, कहां से सालसें शुरू होई, जिसका लावत राई सिर्जला आज जा रही है, अल्ला पाक्स्तान की, अल्ला शेहित की अपना समय रहा हमें याद रखिए। पहले नहीं थी, तो क्योंकि हमारे अंदर भी बाद ऐसे अनासर पैदा होगे हैं, जो कि पहले के इंकशार बला रहे हैं, शीयत को बाद ऐसी रसुमा से, और दूसरा बाहर से तो मामला थाही हैं, और दूसरी चीज़ जो महम्मदली भाई की बाद की ताइब भी करूँग खाने आते हैं, तो वो अपनी आईडी लाजमी शो करें, क्योंकि अब रात के वक्त कोई बंदा किसी के घर में गुसरा है, और उसे यह जन्सी का बंदा है, बगार आईडी के यह यह चोट डाकू है, वो अगवाबर तावान के लिए नोज़वान को उठा रहा है, यह किस और मुकासित के लिए, तो इस चीज़ का मैसम में तो हमारे जो अल्मा इकराम हैं, इन्हें एजन्सी से यह इस चीज़ की शोटी लाजमी लेनी, क्योंकि कोई भी अगर एजन्सी का बंदा है तो अपनी आईडी लाजमी शो करें, बहुत शुक्रिया, जजाका लाए, हो रहा था, इबाम खुमेनी के तयारा फरांसे, हीरान की तरफ हा रहा था, अफिजाओं में था के मशूर इंग्लिश चैनल के रिपोर्टर्स उसके अंदर थे, और उन्से पूछा कि क्या आप इंखिलाम परपा कर देंगे, हो जाएगा, उन्हों का कि जो मुझ से पूछ इंकलाब कामियाब होगा या नहीं, यह खुदा का काम है, आप इस टैप लेंगे या नहीं हामिलूंगा, मैं जा रहा हूँ, मुझ से पूछ रहा है सवाल है, मुझ से पूछो, जो खुछो, जो खुदा ने करना है, वो खुदा करेगा, हमने तहरीक लाँच की, असर्ज भाण को जिरा से पूछाद से पुछाप फुरसा पेश प्रिश करते है हाँ, जर मुसलिमान मुलकम में, मुसलिमान होकमरान, मुसलिमानों के साथ ऐसा स्लूप करेंगे, तो मकबूज़ा कि शमीर, बबढमा, फलस्तिन में गैर मुस्लिमानों का क्योछ रहाज करेंगे? ब लगा कोई नहोए जञार, उसका शुल्म ना करना अल्हा हो तू शाफ करें, और ही आमें नाक्षुआ अफ़ रहाद आ घजजाक अल्वाद, मरी बैंजाक अल्हाद जुल्म की दास्तान नही nail है जिसे हभी, जनाब मखसूस ऐसे हसाब नकाब, बहुत पुरानी है हद कंडे बदलते रहे ये टार्गेट के लिंग कहा से आई? ये टार्गेट के लिंग बन उबया के जमाने में माविया ने शुरू की मौला लीग के ओपर जो इख्दाम था ये क्या थै ये टार्गेट इस ट्राइक थी लागा तो आप पदा चालता है कि पीछे जाना पड़ता है किसी भी चीज़ को जब आप देखें अगर कोई मुझरिम लाए जाता है investigation क्या होती है पीछे उसकी जंदगी के औराख पीछे खोलते है ना इससे पहले क्या था कहा पला है कि लोगों साथ उठा है कहा बैठा है किस मौल में किस खानदान से कहा पैदा हुआ है पीछे जाते रहते हैं और वो close मिलते जाते हैं और picture clear हो जाती है अब यजीद को खाली के यजीद ने कर दिया यजीद को लाया कूं था उसको कूं लाया था जब आप तारीख औराख पीछे जाएंगे आपको पता चलेगा रसुल्ला से दुश्मनी किस खानदान की थी अब उस्फियान पकला जाएगा वाँ तो ये जो चीजें हैं ये तमाम चीजें जाहिर करती हैं और जहांसे बात हो रही है कि मक्तब फिकर देखें, sorry to say, हमारा लड़ाई एक आइडिया लॉजी के साथ है एक बाकाईदा, एक मक्तब के साथ है वो मक्तब फिकर नहीं है, मक्तब फिकर जो है यह किसी को नहीं मानते हैे, यह सिर्भ बम फार्णा जानते हैं, यह किसी अदिल्ला की कि कायल नहीं है, यह कोई बुरहांड बात नहीं करके है, इने हाथ में बमें बस तै कियोंकि यह किसी की चीज्ञांच पर पूरे अ Burch उतरते नहीं तो इसको यह कहना कि यह मकतब पे फिकर एंग एक सियासी यतीम एक मजमुवा है निजासत का मैं तो इसको एक ना कौम कंसीडर करता हूं हमेशा मैं अपने जोड़ाइब हो रेवर्ड है जानवरों का रेवर्ड है जो कभी यह कोई मक्तव फिकर नहीं है इनके कुछ आगी नहीं कहसे कि इनके अलमा से बात हैं ये सियासी यतीम मजमुवा है हम इसी बहु कहरें ये जुलम हो रहा है कि आप सियासी यतीम मजमुवे का मुकाबला मौजजिस तरीन قوم के साथ कर रहे हैं जिसका ट्रैक रिकॉर्ड मौजूद है चौता सो साल का ट्रैक रिकॉर्ड है सतर साल पाकिसान की उमर हम नहीं बात कर रहे हैं हम चौता साल का पेश कर रहे हैं ट्रैक रिकॉर्ड मौजूद है कभी किसी शिया ने किसी को बिला वज़े गतल नहीं किया मकतब ने उसकी जाज़त नहीं दिये अब जब ये चीज़े टेकनलोजी दाखिल हुई देशत गर्दों के हाथ वो आई खुदकश बनने लगे टार्गेट किलर बने आप मुझे बताएं कोई एक शिया मुझे साफ साफ लिखा है कि असकरीक तालीम भी और फना भी कोई बुर्खा पहन के भागा जा रहा है कोई लाल मस्जिद में बच्चीयों को इस्तेमाल कर रहा है उन से समझे ना असले है कि आप लोगों डेपो बनाया हुए है फिल्कुल जमीन बनाया हुए है और अप फिर और अलीभाई बताओं आपको के छोटे चेहरों की बात करती कर चले जाओं तो वहां पर भी जो मॉस्स हैं उनके अंडर गाउंड असले का बड़े बड़े जो कैसे नहीं मालूम मुझ जैसे आम आदमी को मालूम है कि गुरुमंदर पे बिनाओरी टाउन मस्जद पे जो नमाजी पाचछाजार आते हैं मैं नमाजी नहीं यह देशत गरने हैं अब आप कैसे कह रहा हैं तो मैं ऐसे कह रहा हूँ उसके सामने जो आबादी है वो मेमन जमाद की अबादी है करोनों के बंगले हैं वो सारे बिनाओरी की जो ट्रस्टे उसने खरीद ली हैं और उसमें सारे बैसलर्स पिशावर से और मुक्तलिफ एहरियास से मंगा के वहाँ पर डाले गाएं उनका काम सीद्गी है को पास टाइम नमाज पढ़ने आएं और वहाँ में उनका कर रहा है उन लोगों से जो बीचारे और उफिसे जा रहा हैं आवख उठा लेते हैं वहाँ को इस पॉलिसी का यह कॉलर को शामिल करेंगे असलम वालीकूल वह्यां पैसलम पर यूला मैं दोफ्टार निर्वाद करें जाता हुए इम्रान बोला हुए बात यह है के अली भाई के कौम, हर कौम, जितने भी कौमें रूसी खेरी इसलिए हैं पजी हिर्शे इसलिए में और उनको देशते हैं कि मौा श्रा करता हैं, मौा श्रा को बेटर किस आ करता हैं। जितने भी कौमे है आज कर जो तरकी याउटा कौमे हे उपनी पिश्ली गल्तियों को दे करना उनको सुल जाते हैं और आने वाले श्रेस पर उस्थके सहाँ औरुग। वहां पर मुलाना साथ जो है बड़ा किस्टा बड़ा अच्छा बियान कर देते हज़रत इमाम हुसाइन अलाइसेलाम का और उसके बाद उन्होंने दो फिर कौम को यानिके सुनने वालों को वो जैसे हादीर खतम होती है बाद अच्छा बाद बाद समझे लियाती है वो डबल स्टेंडर कर देते हैं वो भी यह बात कर देके जी एक तरफ तकसीरी है जो के इनसानों पर जरूं करते हैं और एक तरफ है रोने दोने वाले पीटने वाले यैंनि के चो इमान शिया हैं वो बीटते हैं अबन रोते हैं मैं है रान हुआ उस इनसान पर मैं अभी इंशाला अब एक वक harbor मेना दर मैंसे बाद़ू करूंगा कि क्यों इंतिशार रोना इंसान की फितरत है कोई भी शिया हो, सुनी हो, कोई भी हो वो इमान हुसाइन के लिए दर्दे दिल रखता है और उनसे जएगा इसमें खाली रोना आप के उपर भी रो रहे हैं उनसे ये भी कहिएगा कि आप पर रो रहा हैं कि आप ऐसे क्यों है जब सब चीज़े समझते हैं उसके बाद फिसाद पहला रहा है ये आप पर भी ये कौम रो रही है उससे ये भी हमारी तो मैसेज दीगा जी आप, मैं बही तो हरान हूँ कि मैं देखते हूँ इवन ये मदरी चैनल है वो किस्सा इमान हुसाइन का बयान कर रहे है और चाद अफराद उनमें बैठे रो रहे है ये क्योंकि अल्ला की तरफ से अल्ला ताला को रोना पसंद है देखे, बच्चा पैदा होता है अगर जिन्दा होने की निशानी अगर वो मार पीट़ के रोलाती है जिये रोएगा तो जिन्दा होने की निशानी है और रोना वैसे भी साइस दानों ने जो नहीं सेच की है कि रोने से इसान के दमाट की और अंदर का सिस्टेम है वो ऐसे होता है जैसे आमोटी हो जाती है और रोना भी उस वाकिया पर जहां पर जिस नभी से इतनी मुखबत हो और उसके बाग को उजड़ते हुए वो देख के गहे चुप कर दो ये किस तरह के नभी सुना भैर फित्री अमाल है वो बहुत शुक्रिया अप्राइब फजल साब बहुत शुक्रिया जिस के रोपता हुँ कैजों न चीजों को रॉपते हैं जो फुरी बंचलाने वाले टार्गर कीड़ और सारे वोही लोग पैदा हो जाते हैं जिसके ओर रोपते हैं कि जिसमें इसुन addresses के पूरी दुनिया पार तो हिंदू इमाम हुसाइम की तबिए हितनी कर दे है ख़डा की किसम उसम्जाओं से जएदा अबुमाय के वर्ग साइड है कि वर्ग साइड पे बैंड़ करके अली गयानी कि अली के गयान सुनो और ख़डा किसम लोग गैर मुस्लिम ले तक अजाइकालाओं और इनको खुदा का ख़ॉफ भी आता जो रूने वाली बाते हैं उस पर रूने भी देते जो हसने वाली बाते उस पर हसने भी देते इनका दौर खत्व हो गया इम्राइन फद्जिल साफ मामला इनका खत्म हो गया यह यतीमी तो है इनकी जो यह बॉकला हो रहा है चारों तरफ से माशाला जो मुस्तज़फीन थे खुदाने ने गुवत दिये दूरी दुनिया से इमाम से इसलाम का नाम जो है वो इसलीग नी चाहिए कि जब कोई रोएगा या पूछे गा तो पता चलेगा पक्ड़ा कौन पसे उमवी नकार तो उसमें से पकड़ा कौन जायगा तो इसलिए कहते हैं जाओ जाए एक्साटली बढ़ा है कि इसलिए पारिख जो इसले वाकिया आता है वह सारे रूनमा सामने आ जाएंगे जिन जिनको यह मानते हैं जिनको रजी अल्दाला कहते हैं वो शामिन थे इस एकने हाफिज थे। मुसलमान भोश में होता है तो पूछना है हम आप तया है मुहत शुरी है आप आप अधर को लेंगें ठाइम खतम है तो बाते हैं आप से पूछना चाहता हूँ पहली बात ये है कि आप भी हम भी सब लोग तक्फिरी कह के और इनको दृंदे कह के और बात वो खत्म कर देते हैं ये तो जो दृंदे हैं ये तक्फिरी सामने नजर आते हैं ये दैस करते हैं ये तो पपट हैं ये तो पुत्रिकट पुत्लिय हैं मैं आप से ये बात कुछना चाहता हूँ पहला सुाय ये किा हम रहा हैं अभी तक नहीं बर्स रहे कि हम इने पपड तक तो मदूद रहा कि एंपे हार लफ़ बोल देते हैं इनको दरिंदे भी कह लेते हैं लेकिन पीचे जाने कि जाए जो इन पपड की ढोड़ीयां हला रहे हैं जो इन पपड़ को तियार कर रहे हैं, इनको पैसा दे रहे हैं, इनको हर चीज असला दे रहे हैं और हम उसकी तरह बाई, एक दो लफ़स कहा कि नरम दिबान इसमाल करके उसको बात कर देते हैं क्या वज़ा है कि हम उनको बहन गाप करने के लिए पूरा जोर क्यों नहीं लगाते हैं पहला स्वाल तो यह है दूसरा स्वाल मैं आपसे यह पूछना चाहता हूँ मुझे यह सिर्फ इतना बता दिया जाए कि जब हम कोई बात करते हैं अगर कोई बात हमारी गहर कानूनी हो गहर माशर्ती हो या ऐसी बात हो जिसमें शरीयत पे कुकदगन लगती हो तो फिर तो हम उसके कसूर वा रहा है जब हम बात शरीयत के दैरे में रहे के इंसानियत के दैरे में रहे कि इसजाज करते है इस बात का कि खुदा रहा इंसानियत के दैरे में रहो जानवर ना बरो तो फिर भी हम पे अगर पबंदिये लगाए जाती है और हमारे रोने पीटने पे बंदिये यह चलो यह तो चलती है आ रही है और यह क्यामत तक ना रुकेगा ना रोक सकेंगे तो क्या जब यह सब कुछ होता है दूसरा सूब मेरा आप से यह है क्या यह सब कुछ होता है तो फिर इस जलम के खिलाफ क्यों नहीं हम लोग एक अठे हो के एक जान हो के इस जलम के खिलाफ क्यों नहीं बाहर निकलते है इस ताकत का इजार क्यों नी करते बहुत अची बात है अच्छाज को इस बन्याद पर जगा पर क्यों ने लेके जाते के हकूमते भी लर्जे इस बात पर कि हमको छेड़ना सबसे बड़ी मुश्कल बाता है तो ये क्यों नी होता ये 200 वालों का ज्वाब तेरे बहुत शुक्रिय जजाकल्ला बहुत अच्छी बात नख्वी साब में किया और बिलकुल दर्द दिल रखने वाली बात है और हमने शुरू से ही का कि हमें इस चीज़ का आदा किया इस चीज़ को बर्मला किया कि ये दीने अबु सुफिया ने जिसने अपने कमंद डाली ये जाल फेका है कि दिने मुहमत को अगवा कले और उसकी रोशन शमा को बुझा दे मगर ऐसा होगा नहीं और वो शमा जिसको खुता जलाने वाला है वो कभी बुझेगी नहीं हमने शुरू से का और साओधी फंडेड मुलाओं का भी हमने जिकर किया जो के लोगों को ब्रेन वाश करते हैं अ अवाम जो है वो सियासी पार्टिया इन ही अवाम की हैं यही अवाम बनाते हैं यही अवाम खड़े हैं कौन एक शिया मुझे बता दे कोई भी जो कि यह कहे कि नहीं जो हो रहा है वो सही हो रहा है या हमारा उससे तालुख नहीं को एक मौमिन भी ऐसी बात नहीं कहेगा अ और बरकत ढलने वाली जाथ खुदा की है, रिजल देने वाली जाथ खुदा की है, मैं फिर इस चीज़ को बार बार कहता रहूँगा, कि जवाब खुदा की तरफ से आया है, हमारा काम उसमें हिस्सादा डालना है, जो मेरा फर्स बनता था, मैंने आवाज उठाई, जो मेरी नियतों को सामने परवदिगार के पेश करेंगे इमां हुसाइन सिलाम यही बार बार फर्मा रहे थे कि हमारा काम इम्तान देना है मेरे साथ वो चले जो तलवार के जखम को परदाश कर सके क्योंकि हम जो है वो मौत बगलगीर होने जा रहे हैं उसका जवाब कितना शांदार खुदा ने दिया कि पूरी दुनिया में हुसाइन हुसाइन कर दी वो जो तीन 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 बरियाजम भी हुकूमत कर रहा था उसकी कवर का निशान खतम हो गया वो नाम और निशान मिट गए वो जो हुआ शिमर यजीद और हुरमला बैठे वे ते जो समझते हैं उनकी बनता है कि आवाज जो आवाज उठा सकता है वो आवाज उठाए तो गरिफ्तारी के दे सकता है महापर गराउंट में मौजूओ है वो गरिफ्तारी दे फर कर डालना खुदा काहा में रिजल देना खुदा काहा में कितना आपकी चोंच में पानी समा सकता है उतना हो लीज कर दो झात